बिग उस्ट्राई में एक वाफिर भीरतंत्र का कुरूर चेहरा देखने को मिला चहां मोटरसाइकल से पेट्रोल निकालते चोड़ी की आरोप में दो नाबालिक यूबक को लोगों ने बेरहमी से पिटाई कर थिया इस पिटाई से दोनों यूबक लहुलुहान हो गया यह ग के वार्दा से पकड़ लिया और उसकी जम कर पिटाई कने लगा दोनों यूबक हाँ चोड़ कर लोगों से रहम की भीक मागते रहा लेकिन लोगों ने एक नहीं सुनी और जम कर दोनों यूबक को पिटते रहे विकाश बहुन के करमचारी ने इसकी सुष्ट नगर थाने प्लेस कुदी और मौके पर प्लेस टेम पहुच कर दोनों यूबक को हिरासत मिल लिया वहिए विकाश बहुन के करमचारी ने बताए कि दोनों यूबक की धोरा प्रेशर में करें मोटर साइकल से पेट्रूल निकाला जा रहा था उसे दोरान जब दोनों यूबक से पूछा गया कि क्या कर रहे हो तो यूबक अक बका गया और बताने लगा कि कुछ नहीं कह रहे है अज़ाब करमचारी उस दोनों यूबक के पास जाने लगे तो दोनों यूबक भागने लगा भाक्त देख लोगों ने दोनों यूबक को ख़देड कर पकर लिया और उसके जम कर पिटाई कर दी पिटाई में दोनों यूबक लहुलूहान हो गया है मिली जानकरे के नुशार दोनों यूबक नगर्थाना छेत्र के पोखर या नवाब चोग के रहने वाले बताये जा रहे हैं फिलार नगर्थाने के प्रीस दोनों यूबक से पूछ ताच कर रही है बेन पी नियूज के लिए अब देश कुमार की रिपोर्ट क्या हुआ दोनों लड़का कहा था क्या कर रहा था इस केमपस में दोनों अपना नाम बतला रहा था कि ये पोखडिया नवाब चोग का है दोनों बोतल में सो पेट्रोल टकी से निकाल के और पीछे वोगता फ़रम के पीछे गली में भुसा हुआ है जब तक देखर बोला बॉल खोज रहा है तब देखे एक आदमी देखे कि हाथ में वे पेट्रोल लिए था था पीछे से उसको गए में गेर पेद पर डाल तो फाकड़ा गया है उसको लेकि तब हे हाई तो नगर था तो लड़का के साथ मारपिट भी किया गया था नगर थना क्वाल करके अच्छा क्या नाम हो अपका अच्छा